हेलो स्टूडेंट्स, कल आप लोगों ने जो है <clears throat> linear linear differential equation को पढ़ा। आज हम लोग पढ़ेंगे equation equation reducible to reducible to linear form. मतलब कुछ ऐसे भी differential equation होंगे स्टूडेंट्स जो लीनियर फॉर्म में नहीं होंगे, but that differential equation can be converted into the linear form. ठीक है, अब सम, अब हमको ये पहचानना है कि भाई किस टाइप का differential equation रहेगा कि उसे आप लीनियर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, वो कैसा दिखेगा। तो उसी में स्टूडेंट्स आपका जो टॉपिक है वो है आपका बर्नौलीज, ठीक है, Bernoulli's Bernoulli's equation, differential equation भी आप कर सकते हैं, बर्नौलीज इक्वेशन। ठीक है, ये जो बर्नौलीज इक्वेशन differential equation होता है स्टूडेंट्स, है ना, ये आपका जो है इस बर्नौलीज differential equation को आप लीनियर फॉर्म में क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, रिड्यूस कर सकते हैं। अब हम ये जानना चाहते हैं कि बर्नौलीज इक्वेशन होता कैसा है, तो बोलते हैं और differential equation, डिफरेंशियल थोड़ा समझ लेंगे आप लोग, और differential equation is of form is of form d y by d x plus का p y equal to q into y to the power n. Students आपको पता है कि जब कोई लीनियर differential equation इस फॉर्म का होता है d y by d x plus का p y equal to q, तो लीनियर differential equation होता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, तो पी और क्यू एक्स का फंक्शन, लेकिन यहाँ पे क्या है, क्यू के साथ वाई के power n, y y square y cube ऐसा लगा रहेगा, है ना। तो इस टाइप का जो differential equation दिखेगा जहाँ पर d by d x plus का p y equal to q रहेगा, बट क्यू के साथ वाई के पावर एन टाइप का कोई भी आपको फंक्शन हो सकता है, y y square y cube. तो ऐसे differential equation को स्टूडेंट्स हम लोग कहते हैं क्या, बर्नौलीज इक्वेशन। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बर्नौलीज इक्वेशन। तो आइए स्टूडेंट्स अब देखते हैं कि ये जो बर्नौलीज इक्वेशन होता है, ठीक है ना, इसे कैसे आप लीनियर फॉर्म में रिड्यूस कर दो। लीनियर फॉर्म में रिड्यूस करने के लिए पी और इधर वाला जो फंक्शन केवल एक्स का होना चाहिए, तो कैसे इसे आप रिड्यूस कर सकते हैं। इसको students is of the form पर ये लिख दिया मैंने, is called is called Bernoulli's equation, is called Bernoulli's equation and P comma Q are the function of are the function of x only. ठीक है स्टूडेंट्स, अब कैसे हम इसको जो है आ, इसको कैसे लीनियर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो जब भी बर्नौलीज इस टाइप का इक्वेशन आपको दिखाई दे तो जो भी यहाँ y का टर्म रहेगा उसको हम क्या कर देंगे, ट्रांसफर। तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, जब ट्रांसफर करते हैं तो one upon y to the power n d y by d x plus p है y upon y to the power n students equal to क्या हो जाएगा, क्यू। ठीक है, फिर इसको भेज देंगे ऊपर तो हो जाएगा y to the power minus n D y by d x, और स्टूडेंट्स ये हो जाएगा, ये पावर वन भेज देंगे ऊपर तो y to the power one minus n, ठीक है, और p और इक्वल टू क्या होगा स्टूडेंट्स आपका q हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये जो p का, जो p के साथ जो ये y का टर्म है इसको हम मान लेते हैं v। ऐसे क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। Let y to the power one minus n equal to आप मान लेंगे v, इसको स्टूडेंट्स कर देंगे डिफ्रेंशिएट, तो y to the power one minus n को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पावर आगे आता है और पावर में से स्टूडेंट्स एक कम हो जाएगा, तो वन माइनस एन फिर माइनस वन और फिर y का dy और v का dv, है ना। एक्चुअल में y का v के रिस्पेक्ट में dy by d v transfer कर देंगे, यहाँ आ जाएगा। अब यहाँ से स्टूडेंट्स क्या मिलने वाला है, वन माइनस एन हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। वन मिनट स्टूडेंट्स, थोड़ा प्रॉब्लम है यहाँ पे, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए यहाँ पे तो ये वन से वन क्या हो जाएगा आपका कैंसिल, तो one minus n y to the power minus n बच जाएगा और d y equal to d v. तो यहाँ से students y to the power minus n और डी वाई की जो वैल्यू होगी उसको ट्रांसफर कर दीजिए, one upon one minus n और डी वी हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए, अब इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे आते हैं, इक्वेशन नंबर इसको फर्स्ट कर देते हैं। तो from equation first students, from equation first, equation first से आते हैं। देखिए क्या है इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन फर्स्ट से जब आएंगे स्टूडेंट्स तो देखिए y to the power minus n d y by d x की जब बात करेंगे तो इसके स्थान पर लिख देंगे one upon one minus n और डी भी लिख देंगे स्टूडेंट्स, ठीक है ना, और अपान में डी एक्स आपका लगा रहेगा। इसके बाद प्लस फिर y to the power one minus n को स्टूडेंट्स आपने v माना हुआ है तो v p हो जाएगा और इक्वल टू आपका q। अब इसको आप चाहें तो ट्रांसफ़र कर दें तो d v by d x और प्लस का, ठीक है, वन माइनस एन और v into P और इक्वल टू स्टूडेंट्स हो जाएगा one minus n into q. देखिए कोई समस्या नहीं है, अब ये तो वन माइनस एन कोई नंबर रहेगा आपका, ठीक है, क्योंकि एन, एन मतलब यहाँ पावर अगर टू रहेगा, एन का वाई स्क्वायर रहेगा तो एन का वैल्यू टू हो जाएगी, तो माइनस वन माइनस वन आएगा। अब देखो ये जो है स्टूडेंट्स ये क्या है, this is the linear differential equation. अब देखिए लीनियर differential equation है लेकिन किसमें है, v और x में। Linear differential equation, this is the linear differential equation in v and x, ठीक है स्टूडेंट्स, इन v and x। ऐसे अब यहाँ पे फिर आप जब ऐसा कर लेंगे तो फिर आप निकाल लेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर आप निकाल लेंगे और e to the power integration आप क्या कर लेंगे स्टूडेंट्स, पी डी एक्स कर लेंगे। तो पी डी एक्स क्या जाएगा आपका वन माइनस एन जो भी यहाँ रहेगा और पी डी एक्स, ठीक है, ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा। फिर सोल्यूशन की जब बात करेंगे तो सोल्यूशन आपका स्टूडेंट्स हो जाएगा, क्योंकि v में है तो v into integrating factor, v into integrating factor students और is equal to integration q into integrating factor और फिर डी एक्स और प्लस का सी, ये आपको हो जाएगा सोल्यूशन। ठीक है, जब इसको कर लेंगे आप तो बाद में आप पुट कर दीजिएगा, v के प्लेस पे आप लिख दीजिएगा y to the power जो आपने माना हुआ है y to the power one minus n, बस काम खत्म हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो ये पूरा पूरा तरीका होता है जिससे हम किसी भी differential equation क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, जो कि बर्नौलीज इक्वेशन होता है। तो बर्नौलीज इक्वेशन यह होता है स्टूडेंट्स, ये लीनियर नहीं है इस y के पावर n की वजह से। तो ऐसा जो differential equation दिखाई देगा उसको बोलते हैं बर्नौलीज इक्वेशन। तो ऐसे में y के पावर n को ट्रांसफर करके इस तरीके से पूरा प्रोसेस अप्लाई करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए पहले, फिर इस पर क्वेश्चन करा देते हैं आप लोगों को। आइए स्टूडेंट्स, अब इसी पर हम लोग क्वेश्चंस करते हैं। तो आइए क्वेश्चंस को सॉल्व करें इस पर, और ये क्वेश्चन ले, हाँ तो स्टूडेंट्स देखिए क्वेश्चन आपका ये है, क्वेश्चन दे दिया सॉल्व, क्वेश्चन है आपका students solve d y by d x plus one upon x into y equal to x square y to the power six, यह है। ठीक है स्टूडेंट्स, आइए इसको देखते हैं। तो जो हमारा है यहाँ पे जो प्रोसेस है हमारा, उस प्रोसेस को अगर ध्यान में दें हम लोग, सोल्यूशन आइए करते हैं। तो देखिए ये जो है आपका d y by d x और प्लस का one upon x into y equal to x square. तो ऐसे d y by d x plus का p y equal to q होता है और पी क्यू एक्स से फंक्शन होता है, लेकिन यहाँ पे वाई के पावर सिक्स आ गया, मतलब y to the power n. तो ये देखिए students d y by d x, ये देखिए किस फॉर्म का है, यह है d y by d x plus का p y equal to q y to the power n के फॉर्म का हो गया, और यहाँ पे पी और क्यू एक्स के फंक्शन है। तो ये पूरा बर्नौलीज इक्वेशन हो गया स्टूडेंट्स। तो अभी मैंने बताया था कि बर्नौलीज इक्वेशन को सॉल्व कैसे करते हैं। तो बर्नौलीज इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए स्टूडेंट्स आप जो ये y to the power six इसको क्या कर देते हैं, ट्रांसफर। तो ये क्या जाएगा यहाँ पे, जब इधर भेज देंगे तो one upon y to the power six बताया था, जैसे वाई पावर एन ट्रांसफर किया था, d y by d x यहाँ पे कर देंगे तो फिर यहाँ पे भी आपको हो जाएगा स्टूडेंट्स वन अपान एक्स ऐसे पड़ा रहेगा, y upon y to the power six हो जाएगा और इक्वल टू यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर। फिर इसको हम भेज देते हैं ऊपर, एकदम सेम प्रोसेस है, बस वहाँ वाई की पावर एन था, यहाँ वाई की पावर सिक्स है, बस इतना ही है। तो माइनस का six d y by d x और इसके बाद प्लस इसको भेज देंगे ऊपर तो हो जाएगा पावर वन है तो वाई के पावर वन माइनस सिक्स मतलब माइनस का फाइव और one upon x equal to x square. अब यहाँ पे जो इसके साथ पी के साथ जो भी रहता है वाई का पावर, उसी को हम मान लेते हैं भी। तो स्टूडेंट्स लेट कर लेंगे y to the power minus का फाइव इक्वल टू भी। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं तो माइनस का फाइव आगे आएगा, y के power minus five minus one है ना, और डी वाई इक्वल टू आएगा स्टूडेंट्स आपका डी भी।
तो यहाँ से मिल जाने वाला है माइनस का five y to the power minus का सिक्स और डी वाई इक्वल टू जाएगा स्टूडेंट्स आपका डी वी। तो यहाँ से मिल जाने वाला है आपको y to the power minus का six d y equal to minus का वन अपान फाइव और डी वी। अब इसी को पुटअप कर दीजिए, देन आइए यहाँ पे, तो y के power minus six d y इतने के स्थान पे हम लिख देंगे स्टूडेंट्स क्या, यह माइनस का वन अपान फाइव और डी वी और अपान में आपका डी एक्स रह जाएगा, और प्लस y के पावर माइनस फाइव को आपने क्या माना v, तो जाएगा आपका one upon x into v और इक्वल टू एक्स स्क्वायर। इस स्टूडेंट्स ये जो माइनस का वन अपान फाइव इसको भेज दीजिए आगे आप, तो जाएगा d v by d x minus five by x, ठीक है स्टूडेंट्स, माइनस का फाइव बाई एक्स और भी और माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर, ये इस तरह से हो जाएगा। तब यहाँ पे students here p equal to what, here p equal to आप देखें तो हो जाएगा माइनस का फाइव बाई एक्स, ये देखिए भी और एक्स में लीनियर इक्वेशन है, d v by d x और प्लस का p into v equal to q, जहाँ पे p equal to minus का five by x and q equal to minus का फाइव एक्स स्क्वायर। अब निकालेंगे स्टूडेंट्स इंटीग्रेटिंग फैक्टर, है ना, ध्यान दीजिएगा, अब निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो ये होता है e to the power integration p d x, तो e to the power integration p, तो what is the value of p here, minus का फाइव बाई एक्स, तो माइनस का फाइव बाई एक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ जाएगा e to the power minus का फाइव बाहर कर लेंगे और यहाँ पे स्टूडेंट्स डी एक्स, तो डी एक्स अपान एक्स, आप अच्छी तरह जानते हैं e to the power minus का five d x upon x log x students, तो ये जाएगा आपका लॉग एक्स। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स ये जब माइनस फाइव उधर भेज देंगे आप, <coughs> पहले माइनस आप अंदर ले लीजिए, e to the power, five और लॉग जब माइनस अंदर ले लेंगे तो वन अपान एक्स हो जाएगा स्टूडेंट्स, और फिर फाइव उधर भेजेंगे तो एन लॉग यम, तो यह जो आ गया था पावर में चला जाता है, e to the power log जब पावर में जाएगा तो वन के पावर फाइव करेंगे वन ही आएगा, एक्स के पावर फाइव। मैंने बताया था स्टूडेंट्स कि जब भी ई के पावर लॉग रहे उसके साथ जो भी रहता है वही आपका रिजल्ट हो जाता है, तो वन अपान एक्स के power five is the integrating factor. ये हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका integrating factor. Now the solution, अब सोल्यूशन की बात कर लेते हैं। तो सोल्यूशन जब बात करेंगे तो अब चूंकि भी में लीनियर इक्वेशन है या, तो v into integrating factor, integrating factor और is equal to integration q into integrating factor और स्टूडेंट्स इसके बाद डी एक्स और प्लस का सी। तो यहाँ से भी और इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वन अपॉन एक्स के पावर फाइव है, is equal to q, q है हमारा स्टूडेंट्स यहाँ देखा जाए माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर है और integrating factor one upon x के पावर फाइव है और डी एक्स प्लस का सी है। तो यहाँ से मिल जाएगा भी अपान एक्स के पावर फाइव स्टूडेंट्स। यहाँ देखिए क्या जाएगा, ये दो कट जाएगा तो माइनस का five integration one upon x cube और डी एक्स प्लस का सी। तो यहाँ से स्टूडेंट्स मिल जाएगा v upon x to the power five is equal to minus का फाइव, इसको भेज देंगे ऊपर एक्स के पावर माइनस का थ्री डी एक्स और प्लस का सी। आइए स्टूडेंट्स इसका इंटीग्रेशन कर लीजिए। एक्स के पावर एन का इंटीग्रेशन होता है एक्स के power n plus one upon n plus one, तो जाएगा आपका एक्स के power minus three plus one upon minus three plus one और प्लस का सी। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा स्टूडेंट्स आपको भी अपान एक्स के power five is equal to minus का फाइव और वन माइनस थ्री एक्स के पावर माइनस का टू और ये माइनस का टू और प्लस का सी। तो यहाँ से अगर देखा जाए स्टूडेंट्स तो यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और v की वैल्यू स्टूडेंट्स, तो v की वैल्यू कितनी है, y के पावर माइनस का फाइव, तो रख दीजिए v की वैल्यू y के पावर माइनस का फाइव, तो y के पावर माइनस का फाइव और x के पावर फाइव और इज इक्वल टू यह फाइव बाई टू और यह x के पावर माइनस का टू और प्लस का c। इसको स्टूडेंट्स अपान में कर देंगे तो one upon x to the power five y to the power five और is equal to five upon two x square और प्लस का सी। तो आप चाहें तो यहीं पे छोड़ सकते हैं और अगर आप चाहें तो एलसीएम भी ले सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो कोई समस्या इसमें नहीं होने वाली है, तो इसी पे छोड़ दीजिए, no problem. This is the solution, this is the solution students, note कर लीजिए आप लोग। हम्म, तो आइए स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन है आपका अगला क्वेश्चन है सॉल्व, क्वेश्चन है students solve x d y by d x और प्लस का y is equal to y square log x. अब ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स, आइए इसको देखते हैं हम लोग कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग। तो देखिए यहाँ पे जो है वो कुछ इस तरीके से है, अगर ध्यान से अगर देखा जाए तो ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे देखिए सोल्यूशन की बात करते हैं तो सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, इसको सॉल्व कर लेंगे। सेम पैटर्न पे देखते हैं क्या क्या है इसमें, किस टाइप का यह differential equation है। तो इसमें पहले एक्स को यहाँ से हटा दीजिए आप, तो d y by d x और प्लस का one upon x into y और ये हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका log x upon x into y square. देखिए स्टूडेंट्स यह भी बर्नौलीज इक्वेशन है, कैसा, d by d x plus का p y equal to q, तो पी और क्यू एक्स के फंक्शन है इंटू वाई के पावर एन, तो यहाँ वाई स्क्वायर है, मैंने पहले बताया था कि एन की value one two three minus one minus two minus three कुछ भी हो सकता है। तो ये देखिए इस तरह से हो गया। अब क्या करेंगे स्टूडेंट्स, जब भी अभी बर्नौलीज है ना, this is the Bernoulli's equation, this is the Bernoulli's equation, तो इसको हम उधर ट्रांसफर कर देंगे। One upon y square d y by d x और plus one upon x into y upon y square is equal to log x upon x. तो यहाँ देखिए क्या मिलने वाला है, one upon y square d y by d x और प्लस का यहाँ से मिल जाएगा आपको स्टूडेंट्स यह वन अपान एक्स, और इसको भेज देंगे ऊपर, एक कट जाएगा तो वाई के पावर माइनस वन आएगा और लॉग एक्स अपान एक्स। अब इसी को हम मानते हैं भी, तो लेट है ना, आप चाहें तो इसको भी भेज दें ऊपर तो वाई के पावर माइनस टू हो जाएगा। अब इसको लेट कर ले, y के power minus one equal to v, differentiate कर ले minus one y to the power minus one minus one d y equal to d v, means students ये हो जाएगा minus y to the power minus two और d y equal to d v. यहाँ से क्या हो जाएगा तो mine y to the power minus two d y के प्लेस पे लिख देंगे है ना माइनस का डी वी, तो माइनस का डी वी और बाई डी एक्स ये हो जाएगा, और प्लस का वन अपान एक्स, इसको आपने भी बोला, और equal to log x upon x. इस माइनस को हटाइए यहाँ से स्टूडेंट्स, तो d v by d x और minus one upon x into v और equal to minus log x upon x. तो ये देखिए आपका differential equation हो गया, लीनियर differential equation हो गया, किसमें, v और x में। This is the linear differential equation in v and x. ये v और x में स्टूडेंट्स क्या है आपका लीनियर differential equation है, किसमें, v और x में, ठीक है। तो हम निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर, इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है। तो e to the power integration, अच्छा मैं लिख ही देता हूँ पहले, here p equal to minus one upon x and v, uh, q, q equal to log x upon x, ठीक है। तो now integrating factor students, integrating factor की बात करते हैं, e to the power integration p d x, तो जाएगा e to the power integration p की value minus one upon x और d x. Students d x upon x होता है लॉग एक्स, है ना, तो ये हो जाएगा e to the power log x, लेकिन ये जो माइनस अंदर जब कर देंगे तो वन अपान एक्स, और e to the power log के साथ जो होता है वही रिजल्ट, तो one upon x is the integrating factor. Here is the solution. जब सोल्यूशन की बात हम लोग करेंगे कि क्या होगा, here is the solution, तो सोल्यूशन देखिए क्या होने वाला है। सोल्यूशन की बात जब करते हैं तो लिखेंगे v into integrating factor is equal to integration q into integrating factor और डी एक्स और प्लस का c। तो यहाँ से v, तो v into integrating factor, तो v into integrating factor one upon x is equal to q, तो q है students log x upon x into integrating factor आपका वन अपान एक्स और डी एक्स प्लस का c। अब इसी को सॉल्व करना है स्टूडेंट्स, कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको लिख देंगे ऐसे लॉग एक्स को एक साथ अलग कर देंगे, वन अपान एक्स स्क्वायर अलग कर देंगे और डी एक्स प्लस का c। इसको हमेशा लॉग एक्स को फर्स्ट फंक्शन, ये आपका सेकंड फंक्शन है ना। तो आइए सॉल्व करते हैं। फर्स्ट फंक्शन लॉग एक्स, सेकेंड का इंटीग्रेशन, तो ये x one upon x square जो है भेज देंगे ऊपर एक्स पावर माइनस टू, इसका integration minus two plus one minus two plus one, मतलब क्या जाएगा स्टूडेंट मालूम है, और घटा देंगे x power minus one upon minus one, मतलब ये माइनस वन अपान एक्स हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो ये हो जाएगा एक्स पावर माइनस टू, तो इसका इंटीग्रेशन जो होगा स्टूडेंट्स हो जाएगा आपका माइनस वन अपान एक्स। तो फर्स्ट फंक्शन सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस इंटीग्रेशन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, तो लॉग एक्स का differentiation one upon x, second का इंटीग्रेशन तो वन अपान एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन वही माइनस वन अपान एक्स, और इसको ये डी एक्स और प्लस का सी, तो यहाँ जाएगा minus log x upon x, और माइनस बाहर कर लेंगे प्लस, और ये हो जाएगा वन अपान एक्स स्क्वायर, भेज देंगे एक्स पावर माइनस का टू और डी एक्स प्लस का सी। तो जाएगा स्टूडेंट्स ये minus log x upon x और प्लस इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो सेम उसी तरीके से इंटीग्रेशन एक्स से पावर माइनस टू का इंटीग्रेशन मतलब वन अपान एक्स स्क्वायर का integration minus one upon x, तो माइनस वन अपान एक्स और प्लस का सी, ये हो जाएगा। तो ये आपका रिजल्ट है। अब भी और किसके इक्वल है, भी वन अपान एक्स। अब भी की वैल्यू क्या है स्टूडेंट्स, तो भी की जो वैल्यू है जो आपने भी माना हुआ है वो है वाई के पावर माइनस वन, तो ये वाई के power minus one, one upon x और ये जाएगा minus log x upon x minus one upon x और प्लस का सी। स्टूडेंट्स ये y को माइनस वन अपान में कर दीजिए तो one upon x y equal to minus log x upon x minus one upon x और प्लस का सी। ठीक है, तो ये आपको हो जाएगा स्टूडेंट्स इसका solution. This is the solution of given differential equation. अच्छा, इसको इस फॉर्म में भी आप लिख सकते हैं, आप चाहें तो एक्स वाई को एलसीएम ले लें, आप इस फॉर्म में भी आंसर ले सकते हैं। एलसीएम ले लेंगे एक्स वाई तो यह हो जाएगा स्टूडेंट एक्स वाई एलसीएम लेंगे तो यहाँ से एक्स वाई तो एक्स एक्स कट जाएगा तो माइनस का वाई लॉग एक्स हो जाएगा, और फिर यहाँ से एक्स एक्स कट जाएगा माइनस का वाई और प्लस का सी एक्स वाई। तो ये भी आपका आंसर हो सकता है। ठीक है, इसको भी आप जो है in the form of answer आप इसको भी लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं स्टूडेंट्स। ठीक है, शायद कहीं माइनस में कुछ मिस्टेक है क्या, थोड़ा चेक कर लीजिएगा आप लोग। आपके इसका रिजल्ट्स जो है, एक मिनट स्टूडेंट्स, हाँ स्टूडेंट्स थोड़ा देखिएगा यहाँ पे जो क्यू की वैल्यू है, क्यू की वैल्यू जो है माइनस के साथ है, माइनस के साथ हम लोग यहाँ प्लस कर गए थे तो ये माइनस के साथ रहेगा स्टूडेंट्स, तो ये माइनस रहेगा, और माइनस रहेगा तो स्टूडेंट तो ये प्लस कर जाएगा। ठीक है, और फिर माइनस के साथ है पूरा तो ये माइनस माइनस प्लस भले कर जाएगा, लेकिन यहाँ पर यह प्लस होगा और यहाँ पे स्टूडेंट्स आपका यह माइनस हो जाएगा। ठीक है, ये आपका, और ये देखिए यहाँ से ऐसे इस तरीके से, और जब फिर इसका इंटीग्रेशन करेंगे आप ठीक है। तो ये आपका जो है रिजल्ट माइनस जो आएगा इसको जो है यह ओवरऑल ये माइनस रहेगा और ओवरऑल ये इसको क्या कर देगा प्लस, तो ये प्लस हो जाएगा स्टूडेंट्स, ये भी प्लस में आएगा या प्लस में, तो ये आपका रिजल्ट जो है प्लस ऐसे। इसको आप ये भी लिख सकते हैं आर, आप चाहे तो one equal to y common कर लें तो वन प्लस लॉग एक्स और प्लस का सी एक्स वाई यह, ठीक है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग जल्दबाजी में माइनस छोड़ गए थे तो माइनस ले लेंगे, इंक्लूड करेंगे तो सब प्लस में हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। इस क्वेश्चन को भी नोट कर लीजिए आप लोग, फिर आगे देखते हैं। आइए स्टूडेंट्स अब अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक आपका है एग्जैक्ट differential equation, ठीक है। किस differential equation को हम एग्जैक्ट differential equation कहते हैं, आइए उसको जानते हैं। और एग्जैक्ट differential equation को सॉल्व करने का क्या तरीका, what is the working rule for solving an exact differential equation, क्या तरीका है, and what is the necessary condition for a differential equation to be exact. किसी differential equation के एग्जैक्ट होने के लिए क्या नेसेसरी कंडीशन है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं what is the exact differential equation. तो स्टूडेंट्स डेफिनेशन है, a differential equation is said to be exact if it can be obtained from its primitive, primitive मतलब solution, directly by differentiation without involving any process of multiplication, elimination, etc. Students एक चीज़ ध्यान दीजिएगा आप लोग, किसी भी differential equation को जब हम सॉल्व करते हैं उसका सोल्यूशन मिलता है, तो उसके सोल्यूशन को डिफ्रेंशिएट करके आप उस differential equation को फाइंड कर सकते हैं। लेकिन जब आप उसे डिफ्रेंशिएट करके उसके सोल्यूशन को फाइंड करने जाएंगे तो आपको वो differential equation फाइंड करने के लिए आपको जो है वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन, एलिमिनेशन ये प्रोसेस भी लगाना पड़ सकता है, ठीक है, तब जाके वो आपको differential equation मिल जाएगा, लेकिन मिल जाएगा, ठीक है। आप जो है मल्टीप्लिकेशन एलिमिनेशन का प्रोसेस लगा के जो है थोड़ा सा वेरीफाई उसको सिंप्लीफाई करके आप किसी भी differential equation के सोल्यूशन को डिफ्रेंशिएट करके उसके उस differential equation को फाइंड कर सकते हैं। लेकिन जो एग्जैक्ट वाला differential equation होता है वो इतना अच्छा होता है कि आ, इसका जो सोल्यूशन होता है इसके सोल्यूशन को डायरेक्टली बस डिफ्रेंशिएट कर दो, आपको कुछ भी नाटक नहीं करना है। और समय तो सोचना पड़ेगा ना किस तरीके से उसको एलिमिनेट करें, किस तरीके से आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को हटाएं। देखिए जब differential equation होता है तो सोल्यूशन जब होता है तो सोल्यूशन में कांस्टेंट मिलता है, क्योंकि जब भी सोल्यूशन आपने किया होगा इंटीग्रेशन करके ही सोल्यूशन आपको मिला होगा, तो उसमें कांस्टेंट आप इंक्लूड करते हैं। तो जब differential equation फाइंड करना होता है तो उस सोल्यूशन को डिफ्रेंशिएट करते हैं और उस आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को हम गायब करने की कोशिश करते हैं। तो गायब करने के लिए हम कुछ मल्टीप्लिकेशन प्रोसेस, कुछ एलिमिनेशन प्रोसेस लगाते हैं, ठीक है। लेकिन जब एग्जैक्ट differential equation होता है तो इसके सोल्यूशन, इसका जो भी सोल्यूशन मिलेगा तो इसके सोल्यूशन को आप सीधे डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, आपको कुछ भी सोचना नहीं है, आप बस डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ऑटोमेटिकली आर्बिट्रेरी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट गायब हो जाएगा और आपको सीधे तुरंत आपको differential equation मिल जाएगा। मतलब सीधी सीधी बात है कि हर एक differential equation के सोल्यूशन से उस differential equation को प्राप्त किया जा सकता है बाय डिफ्रेंशिएशन। लेकिन अगर वो differential equation एग्जैक्ट नहीं है तो उस differential equation को प्राप्त करने के लिए उसके सोल्यूशन से आपको एलिमिनेशन, मल्टीप्लिकेशन ये सब प्रोसेस लगाने पड़ेंगे, आपको अपना माइंड यूज करना पड़ेगा, आपको जो है प्रोसेस लगाकर, दिमाग लगाकर किसी तरीके से जो कांस्टेंट आता है सोल्यूशन उसको गायब करना होगा। लेकिन अगर differential equation students एग्जैक्ट होगा तो एग्जैक्ट होगा तो आपको, एक मिनट स्टूडेंट्स, ठीक है स्टूडेंट्स, अगर differential equation एग्जैक्ट होगा तो एग्जैक्ट होगा तो आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस तुरंत उसके सोल्यूशन को डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, then you get the that differential equation students. ठीक है, तो वही लिखा गया है कि जो differential equation है, differential equation is said to be exact if it can be obtained from its primitive. जो उसके, जो, आ, उसके सोल्यूशन से, जो उस differential equation सोल्यूशन से क्या किया जा सकता है, प्राप्त किया जा सकता है, it can be obtained, प्राप्त किया जा सकता है डायरेक्टली, डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं बाय डिफ्रेंशिएशन। डिफ्रेंशिएशन करके डायरेक्टली आप उसके सोल्यूशन से उस differential equation को प्राप्त कर सकते हैं without involving any process of multiplication elimination, मतलब बिना कुछ और मेथड लगाए बस सीधे डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, you can get that differential equation. अब स्टूडेंट्स कोई differential equation एग्जैक्ट होता है कैसे इसको पता करेंगे, तो उसका नेसेसरी कंडीशन मैं इसको प्रूफ नहीं दे रहा हूँ, मैं बीसीए के बच्चों के ही हिसाब से इसको लेक्चर को कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो कोई differential equation स्टूडेंट्स अगर एग्जैक्ट, देखिए फर्स्ट आर्डर फर्स्ट डिग्री का, अब आप जो differential equation पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स से कैसा differential equation पढ़ रहे हैं आप, differential equation of the first order and first degree, आप फर्स्ट आर्डर और फर्स्ट डिग्री का differential equation पढ़ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स अगर डिफरेंस जो फर्स्ट आर्डर और फर्स्ट डिग्री का differential equation होता है, that differential equation can also या always can always put in the form m d x plus n d y equal to zero. बात समझ में आ रही है स्टूडेंट्स? जो फर्स्ट आर्डर और फर्स्ट डिग्री का differential equation होता है, that differential equation can always, can always put in the form m d x plus n d y equal to zero. ठीक है, तो अगर differential equation एग्जैक्ट है, फर्स्ट आर्डर और फर्स्ट डिग्री का differential equation अगर एग्जैक्ट है, तो उसका नेसेसरी कंडीशन है कि डेभा एम अपान डेभा वाई इक्वल डेभा एन अपान डेभा एक्स, एम और एन एक्स वाई के फंक्शन रहेंगे स्टूडेंट्स। अगर यह आपका differential equation, देखिए हर एक फर्स्ट आर्डर और फर्स्ट डिग्री का differential equation आपको इस रूप में दिखाई दे देगा, आप कर सकते हैं सॉल्व करके देखेंगे इसी रूप में दिखाई देगा, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे इस रूप में आ जाएगा m d x plus n d y equal to zero. अब करना क्या है स्टूडेंट्स, आपको, आपको यम को with respect to y partially differentiate कर देना है और एन को विथ रिस्पेक्ट टू एक्स आपको क्या कर देना है, पार्शली डिफ्रेंशिएट कर देना है। अगर दोनों रिजल्ट इक्वल आ गए तो आप बोलेंगे that differential equation is exact, कि वो differential equation क्या है आपका एग्जैक्ट है। अब वर्किंग रूल क्या है, ये तो जब पता कर लेंगे भाई एग्जैक्ट है तो फिर किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इंटीग्रेट यम, जो यम आपको यहाँ से मिलेगा यम, उसको क्या करेंगे आप इंटीग्रेट कर देंगे विथ रिस्पेक्ट टू यक्स और treating y as a constant. जब उससे with respect to x students आप इंटीग्रेट करेंगे तो वाई को क्या मानेंगे, कांस्टेंट, वाई को कांस्टेंट मान के उसको इंटीग्रेट कर देंगे। फिर दूसरा है integrate with respect to y only those term of n which do not contain x. फिर उसके बाद एन, हाँ तो स्टूडेंट्स, तो इंटीग्रेट करेंगे with respect to y, n के उस टर्म को with respect to y integrate करेंगे जो x को कंटेन नहीं करेगा। मतलब n में मान लीजिए कई टर्म है तो उसी टर्म को इंटीग्रेट करेंगे जो, जिसमें x नहीं होगा, जो फ्री फ्रॉम x होगा। फिर जब दोनों को इंटीग्रेट कर लेंगे तो दोनों का करेंगे स्टूडेंट्स, ऐड कर लेंगे, ऐड करके equate the sum of, equate the sum of these two integrals, मतलब कौन सा, पहला वाला दूसरा वाला, जो m को आप with respect to x integrate करेंगे y को कांस्टेंट मानकर, और n के विस्ट उस टर्म को with respect to y integrate करेंगे जिसमें x नहीं रहेगा, उन दोनों इंटीग्रल्स को आप क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, ऐड करके इक्वेट कर देंगे किसके बराबर, किसी कांस्टेंट के बराबर इक्वेट कर देंगे। मतलब ऐसा देखो स्टूडेंट्स, m को इंटीग्रेट कर देंगे with respect to x treating y as a constant, n को इंटीग्रेट कर देंगे विथ रिस्पेक्ट टू y, लेकिन n के उस टर्म को, those term of n which is free from x, और फिर दोनों को ऐड करके और एक किसी कांस्टेंट के बराबर इक्वेट कर देंगे, आपको मिल जाएगा solution of the exact differential equation. इसको नोट कर लीजिए इस पूरे मेथड को। फिर उसके बाद हम लोग आगे जो है इस पर एक क्वेश्चन करके बताते हैं आपको कि कैसा होगा differential equation, एग्जैक्ट कब होगा, कैसे पता करेंगे और किस तरीके से जो है आप जो है उसको सॉल्व करेंगे। आइए स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन लेते हैं। आइए अब देखिए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है solve a x plus h y plus g और डी एक्स और plus h x plus b y plus f d y equal to zero. ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए ये क्वेश्चन है। देखिए ये क्वेश्चन सीधे सीधे आपको दिखाई दे रहा है m d x plus n d y equal to zero के फॉर्म का, जो नहीं रहेगा उसको हम देख सकते हैं। ठीक है, तो आइए देखिए यहाँ पे सोल्यूशन की जब बात करेंगे तो क्वेश्चन आपका यह है a x plus h y plus g और डी एक्स और plus h x plus b y plus f d y equal to zero. तो ये m d x, m d x plus n d y, here m equal to, अगर एम की बात करें तो यह है आपका a x plus h y plus g, ठीक है, और n equal to h x plus b y plus f. देखो स्टूडेंट्स, ये अगर d y by d x के फॉर्म का बनाएं तो यह d y by d x equal to a x plus h y plus g upon h x plus b y plus f, मतलब यह a x plus b y plus c upon a one x plus b one y plus c one के फॉर्म का भी बन सकता है। मतलब जो रिड्यूसेबल टू होमोजीनियस फॉर्म है उस फॉर्म में भी चला जाएगा और आप उस मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं कि कोई differential equation एक ही मेथड से सॉल्व होगा, वो जो जो कंडीशन होल्ड करेगा है ना उस उस मेथड से सॉल्व हो जाएगा। तो यह रिड्यूसेबल टू होमोजीनियस से भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। और एग्जैक्ट से भी देखिए ये m d x plus n d y के इक्वल टू जीरो के फॉर्म का है। अब देखो क्या करते हैं, अब हम डेभा एम अपान डेभा वाई निकालते हैं।
और डेभा एन अपान डेभा एक्स दोनों इक्वल आ जाएंगे तो बोलेंगे एग्जैक्ट। तो डेभा एम अपान डेभा वाई इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to y partially, तो विथ रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो पार्शियली कर रहे हैं तो एक्स कांस्टेंट मानते हैं, जीरो जाएगा और यह हो जाएगा एच और यह कांस्टेंट आपका इसका जीरो, तो आपको मिलेगा एच। फिर डेभा एन अपान डेभा एक्स निकालेंगे, एन को with respect to x, with respect to x करेंगे, एक्स का हो जाएगा वन एच और इसमें एक्स नहीं है तो जीरो प्लस जीरो आ गया एच, तो दोनों एच के ही बराबर। तो यहाँ here डेभा एम अपान डेभा y is equal to डेभा एन अपान डेभा x, hence given differential equation, differential equation is exact. इसलिए जो आपका गिवन differential equation है वो क्या है आपका स्टूडेंट्स, वो एग्जैक्ट है, ठीक है। तो given differential equation is exact. अब क्या करते हैं स्टूडेंट्स, जब ये हो गया तो अब सोल्यूशन, now this solution, देखिए सोल्यूशन कैसे करते हैं। Now this solution, solution में आपको लिखवाया गया था इंटीग्रेशन एम डी एक्स और plus integration N d y equal to constant c. लेकिन यम में क्या लिखते हैं, यम में ट्रीटिंग यहाँ पे y as a constant, integrate तो करते हैं लेकिन y को क्या मानकर, कांस्टेंट मानकर आप इंटीग्रेट करते हैं। और यहाँ पे those term of n, यहाँ पे n का वही टर्म लेते हैं, those term of n which is free from x, जो x से फ्री हो, मतलब कह सकते हैं जिसमें x ना हो, ठीक है। तो आइए देखते हैं, तो इंटीग्रेशन यम, तो यम है आपका a x plus h y plus का जी, ठीक है, ये आपका यम और डी एक्स और प्लस इंटीग्रेशन। अब देखो स्टूडेंट्स, यम तो पूरा लिख देते हैं, यम पूरा लिख देंगे, यन का केवल वो टर्म लिखेंगे जिसमें जो यक्स से फ्री होगा, मतलब जिसमें यक्स नहीं होगा। तो बताओ यन के किस टर्म में यक्स नहीं है, तो इसमें यक्स है, इसको इसको नहीं लिखेंगे, इन दोनों में यक्स नहीं है, तो लिखेंगे बी वाई प्लस एफ। याद रखिएगा यन के उस टर्म को लिखते हैं जिसमें यक्स नहीं होता है, है ना, which is free from x, जिसमें यक्स ना हो, जो यक्स से फ्री हो। तो इसलिए हम लोग यहाँ से इसको हटा दिए, तो आसानी से जो है बी वाई प्लस एफ लिखेंगे, यम पूरा लिखेंगे। और जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो वाई को कांस्टेंट मान के इंटीग्रेट करेंगे, वाई को क्या मान के इंटीग्रेट करेंगे, कांस्टेंट, और किसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो आइए, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ए एक्स का हो जाएगा integration x square by two plus, अब ये कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स के रिस्पेक्ट में तो एक्स आ जाएगा, एच एक्स वाई हो जाएगा, और प्लस का जी का भी करेंगे तो जी एक्स हो जाएगा, प्लस इसको विथ रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो बी और वाई का हो जाएगा y square by two plus f constant और वाई का डी वाई का इंटीग्रेशन आपका वाई, ठीक है, इक्वल टू सी। तो ये आपका स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, ये आपका दिस इज द सोल्यूशन। आप चाहें तो टू एलसीएम भी ले सकते हैं, ठीक है, टू आप चाहें तो एलसीएम भी ले सकते हैं या सोल्यूशन, या आप इसको ये भी लिख सकते हैं ए एक्स स्क्वायर और प्लस का two h x y plus का two g x plus b y square plus का टू एफ वाई और प्लस Two F y is equal to c dash, ठीक है। एक नया कांस्टेंट आप इस तरीके से आप स्टूडेंट्स सी डैश यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, अब क्या क्या तरीका है यहाँ पे। अब तरीका कुछ ऐसा है कि जो है, इसको सॉल्व करने के लिए, अब ये आपका हो गया सोल्यूशन। अब देखिए मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि डिफिनेशन क्या था। डिफिनेशन यह था कि जो एग्जैक्ट differential equation होता है, आप उस differential equation के सोल्यूशन को अगर डायरेक्टली केवल डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो आपको यह इक्वेशन, वह इक्वेशन जो differential equation में मिल जाएगा। आइए हम आपको दिखा देते हैं, जैसे आपका आंसर यही हो गया सोल्यूशन। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए इस इक्वेशन फर्स्ट कर देता हूँ तो डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन फर्स्ट, देखिए वो मिलता है कि नहीं मिलता है। डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन फर्स्ट, डिफ्रेंशिएट कर लो स्टूडेंट्स। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ए एक्स स्क्वायर का टू एक्स डिफ्रेंशिएशन प्लस का टू एच और एक्स वाई का डिफ्रेंशिएशन फर्स्ट सेकंड के रिस्पेक्ट में, फर्स्ट फंक्शन वाई का d y by d x plus का वाई एक्स का हो जाएगा वन, ठीक है, और प्लस का टू एक्स का हो जाएगा वन और प्लस का two b y, y square, y square का स्टूडेंट्स, तो वाई स्क्वायर का आपका हो जाएगा, एक मिनट, तो आपका वाई स्क्वायर का हो जाएगा स्टूडेंट्स टू वाई और d y by d x equal to आपका सी, अच्छा सी डैश का, तो इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो। तब स्टूडेंट्स कुछ नहीं करना है आपको। अब आपको क्या करना है यहाँ पे कि जो जो अब जो है डी एक्स आप एलसीएम ले लीजिए, देखिए यहाँ पे तो टू ए एक्स ये हो जाएगा ना आपका टू ए एक्स, और देखिए क्या होने वाला है यहाँ पे, जब टू ए एक्स करेंगे यहाँ पे ये हो जाएगा टू ए एक्स और प्लस का यह टू एच एक्स और d y by d x और प्लस का टू एच वाई और प्लस का टू जी और प्लस का टू बी वाई और d y by d x equal to zero. Two सब में से हटा दीजिए तो आपको मिल जाएगा ए एक्स प्लस का h x d y by d x plus का एच वाई प्लस का, और टू हटा दिया तो जी है ना, टू हटा दिया तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स जी और प्लस का, फिर उसके बाद आपका जो हो जाएगा, ये कोई टर्म छूटा है क्या यहाँ पे स्टूडेंट्स, ये टू बी नहीं है, ये टू एफ है, two F sorry two B तो है यहाँ पे, इसका इसका मैंने नहीं किया, इसका भी कर लीजिए। देखिए यहाँ पे पहले का कर लिया डिफ्रेंशिएशन, दूसरे का फर्स्ट सेकंड कर लिया, इसका कर लिया, इसका कर लिया, टू एफ वाई करेंगे तो टू एफ वाई को जाएगा d y by d x equal to zero. तो जाएगा आपको कितना स्टूडेंट्स, ये आपको जाएगा टू एफ D y by d x equal to zero, ठीक है, ये हो जाएगा इस तरीके से। अब टू हटा दिया आपने तो यहाँ देखिए हो जाएगा टू बी वाई और d y by d x, और टू हटा दिया तो एफ और d y by d x equal to zero students, ठीक है। आप जो है इसको डी एक्स अगर एलसीएम के रूप में अगर आप ले लें तो देखो यहाँ पे डी एक्स आएगा, यहाँ पे डी एक्स आएगा और यहाँ पे, यहाँ पे डी एक्स आएगा, ठीक है। तो जाएगा ए एक्स प्लस का एच वाई और प्लस का जी, इन सबके साथ हो जाएगा डी एक्स, और जो डी वाई है उनको एक साथ कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ एच एक्स और प्लस का बी वाई और प्लस का एफ और ये d y equal to zero. देखिए स्टूडेंट्स, आपने केवल डिफ्रेंशिएट कर दिया और सिंप्लीफाई कर दिया तो आपको वो differential equation मिल गया, बस सोल्यूशन को डिफ्रेंशिएट करने भी। इसलिए जो गिवन differential equation स्टूडेंट्स ये क्या है आपका, this is the exact differential equation students, ये आपका है exact differential equation, this is the exact differential equation, ठीक है। तो ये तरीका होता है, ऐसे बता करते हैं। नोट कर लीजिए इसको स्टूडेंट्स आप लोग।